हेलो गाइस, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, अगर आप अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट, मीशो आदि एप्लीकेशन से ऑनलाइन शॉपिंग करते होंगे तो आपको अगर गलती से कोई प्रोडक्ट ऑर्डर हो जाता होगा या फिर कोई प्रोडक्ट ऑर्डर किया और वो पसंद नहीं है तो आपको कैंसिल करने की ज़रूरत पड़ता होगा। सो गाइज, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि फ्लिपकार्ट पे अपना ऑर्डर कैसे कैंसिल करें। तो गाइज देख सकते हैं फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन सबसे पहले हमें ओपन करना होगा गाइज। तो फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद स्टेप बाय स्टेप आप सभी को दिखाते हैं कि कैसे ऑर्डर को कैंसिल करना। तो देख सकते हैं फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन ओपन हो गया। ओपन होने के बाद आपको लेफ्ट साइड अपर कॉर्नर में क्लिक करना है। तो देख सकते हैं गाइज यहाँ पे मेन्यू बार है, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद गाइज आपको माई ऑर्डर्स का सेक्शन में जाना है। माई ऑर्डर्स पे क्लिक कर लेते हैं। तो चलिए माई ऑर्डर्स पे क्लिक कर लेते हैं। उसके बाद गाइज यहाँ पे जो भी प्रोडक्ट आपको कैंसिल करना है वो प्रोडक्ट को आपको सेलेक्ट करना होगा। तो गाइज यहाँ पर देख सकते हैं गाइज अभी ओपन हो रहा है, थोड़ा सा नेट स्लो है जिसके कारण अभी प्रोसेसिंग हो रहा है। देख सकते हैं यहाँ पे जो भी प्रोडक्ट आप ऑर्डर किए होंगे यहाँ पर सारा प्रोडक्ट दिख जाएगा। देखिए गाइज हमें ये प्रोडक्ट कैंसिल करना है। यहाँ पे इसका फ़ोटो नहीं दिखा रहा है क्योंकि नेट स्लो है। इस पर हम क्लिक कर लेते हैं। तो क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पर देखेंगे तो नीचे में कैंसिल का ऑप्शन दिख जाएगा। यहाँ पर कैंसिल है, उसके बाद नीड हेल्प है, तो हमें कैंसिल पर क्लिक करना है। कैंसिल पर क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पर देखेंगे तो आपको सबसे पहले रीज़न सेलेक्ट करना होगा गाइज। तो हमें कैंसिल करने का रीज़न ये है कि ये प्रोडक्ट का भी रेट है जो मैं ऑर्डर किया था छः सौ उनहत्तर रुपया में ऑर्डर किया था और अभी इसका प्राइस हो गया छः सौ इकतीस रुपया। तो प्राइस इसका कम गया है जिसके कारण हम सोच रहे हैं कि इसे कैंसिल करके नया ऑर्डर प्लेस कर दें ताकि मेरा जो अमाउंट है वो कम लगे। तो देख सकते हैं गाइज यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन है। तो गाइज यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन है नीड डिफरेंट साइज और कलर, ये नहीं हमें सेलेक्ट करना है गाइज कौन सा। तो यहाँ पर देखिए गाइज कुछ भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं ये सिलेक्ट करते हैं, price for the product has decreased, चौथा ऑप्शन सेलेक्ट कर लेते हैं। चौथा ऑप्शन सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर ऑप्शनल में लिखना चाहें तो कुछ लिख सकते हैं या ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं। उसके बाद सबमिट रिक्वेस्ट पर क्लिक करेंगे। सबमिट रिक्वेस्ट पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो ऑर्डर जो है गाइज वो कैंसिल हो जाता है। देख सकते हैं लिख रहा है कैंसिलेशन कंफर्म्ड। तो इस प्रकार से आप अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट, मीशो आदि का ऑर्डर कैंसिल कर सकते हैं। हम इसमें बताएं कि फ्लिपकार्ट का ऑर्डर कैंसिल कैसे करें। तो गाइज वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। Thank you.